नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं सूरज चौधरी आप सभी का Study iq PCS पर हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग शुरुआत करते हैं आज के सेशन की lakshya सीरीज यानी कि Current Affairs से जुड़े हुए कुछ मामले हम लोग आज की क्लास में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे एक न्यूज़ जो कि आई थी कुछ दिनों पहले। दिल्ली हाई कोर्ट ने लोकसभा सचिवालय से जवाब मांगा कि आपने अब तक लोकसभा के अंदर डेप्यूटी स्पीकर के पद पर भर्ती क्यों नहीं की है, यानी कि उस पर कोई किसी का भी चयन अभी तक या फिर चुनाव क्यों नहीं हुआ है। तो इसके संदर्भ में जो भी बातें थी वो तो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंस आ जाती है वो इम्पोर्टेंस आ जाती है इस पद की, यानी कि हम लोग चर्चा करेंगे आज की क्लास में कि लोकसभा हो या राज्यसभा हो, यहाँ पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स यानी कि पीठासीन अधिकारियों के संदर्भ में क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं। देखिए, जब भी किसी सभा को चलाने की बात करें तो जब तक सभा के लिए कोई नियम नहीं होगा तब तक सभा नहीं चल सकती, तो नियम भी बनाए गए हैं, रूल्स ऑफ प्रोसीजर है। इसके साथ साथ अगर आप सिर्फ रूल्स से बात करें कि रूल से चल जाएगा, नहीं, रूल्स को इम्प्लीमेंट कराने के लिए किसी न किसी को अथॉरिटी देनी पड़ेगी। तो अथॉरिटी दी गई है लोकसभा राज्यसभा के अंदर ये वहाँ के प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स यानी कि पीठासीन अधिकारियों को। अब जब पीठासीन अधिकारी आप कहते हैं तो लोकसभा राज्यसभा दोनों के पीठासीन अधिकारी अलग-अलग होते हैं। लोकसभा पीठासीन अधिकारी की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं लोकसभा के अध्यक्ष, और लोकसभा के अध्यक्ष के साथ साथ दूसरा पद आता है लोकसभा उपाध्यक्ष, जिसको आप डेप्यूटी स्पीकर के नाम से जानते हैं। फिर अगर हम राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा के अंदर ये पद आता है राज्यसभा के सभापति, जिनको आप चेयरमैन कहते हैं, और फिर उनके साथ साथ आते हैं डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। और यहाँ पर कई बार आपने प्रोटेम स्पीकर यानी कि सामयिक अध्यक्ष भी सुना, सुना होगा, तो इसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे अभी इसी सेशन में। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं लोकसभा स्पीकर यानी कि लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा को चलाने की जिम्मेदारी, आप एज ए लेमैन में कहूँ तो लोकसभा की कंप्लीट मालिकियत जो है वो किसके पास है, यहाँ पर लोकसभा अध्यक्ष के पास है। ये मैंने एज ए लेमैन कहा है मालिकियत सब, ठीक है। बट आप समझ लीजिए कि जो भी वहाँ कंडक्ट हो रहा है, अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है, वहाँ के लोकसभा अध्यक्ष हैं। अब लोकसभा अध्यक्ष का जो पद है इसका सृजन कहाँ पर होता है, भारत के संविधान के आर्टिकल 93 के अंदर होता है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि लोकसभा अध्यक्ष खुद कहाँ से आते हैं, तो याद रखना लोकसभा अध्यक्ष खुद भी लोकसभा का ही सदस्य होता है। होता क्या है कि हर पाँच साल के बाद भारत के अंदर चुनाव होते हैं, जिसको हम कहते हैं आम चुनाव। तो लोकसभा का आम चुनाव पाँच साल के बाद होता है। अब पाँच साल के बाद जो लोकसभा के सदस्य चुन करके आए हैं, इन चुने हुए सदस्यों में से किसी ना किसी को बनाया जाएगा क्या, लोकसभा अध्यक्ष। अब क्वेश्चन ये है कि ये कैसे बनेगा, तो भाई देखो यहाँ पर बहुमत के आधार पर निर्णय होता है, यानी कि लोकसभा के सदस्य चुनकर के आए हैं वो अपने में से ही किसी ना किसी को उठाकर क्या करते हैं, लोकसभा अध्यक्ष बना देते हैं लोकसभा स्पीकर बना देते हैं। अब ये सब कैसे होता है याद रखना, सिंपल मेजोरिटी के द्वारा, साधारण बहुमत के द्वारा, यानी कि जितने वहाँ पर हैं उससे आधे से एक ज़्यादा जिधर वोट कर देंगे वो सदस्य जीत जाएगा। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोकसभा अध्यक्ष कौन सी पार्टी से होगा। ये हमेशा रूलिंग पार्टी से होता है, क्योंकि सारा इंपॉर्टेंट काम, जैसे कि मान लीजिए कोई बिल की चर्चा होनी है, कितना समय उस पर देना है, इन सब पर लोकसभा स्पीकर की अपनी अथॉरिटी होती है। तो हमेशा सरकार ये चाहेगी कि इस पद पर हमारा अपना व्यक्ति बैठा हो, तो ये वहीं से होता है। जैसे आज के टाइम पर आप कहें तो ओम बिरला जी हमारे आज के टाइम पर लोकसभा अध्यक्ष हैं। अब पहले लोकसभा अध्यक्ष, ये क्वेश्चन कई बार आ गया कि भाई पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे, तो वैसे तो बच्चों को पता ही होता है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ, गणेश वासुदेव मावलंकर, जीवी मावलंकर लोकसभा के पहले अध्यक्ष हुआ करते थे। अब अगर हम थोड़ा सा आगे चलें तो अगर मान लीजिए लोकसभा अध्यक्ष नहीं तो चर्चा आती लोकसभा उपाध्यक्ष की, जिसकी चर्चा हम लोग इस खबर के अंदर कर रहे थे कि भाई लोकसभा उपाध्यक्ष का जो पद है वो खाली है। और लोकसभा उपाध्यक्ष के पद में आपकी बात करें तो इसका सर्जन भी आर्टिकल 93 के अंतर्गत होता है और ये कहा जाता है कि जितना जल्दी हो सके तो लोकसभा अध्यक्ष एक डेट फिक्स करें और उस डेट पर क्या होगा, यहाँ पर लोकसभा उपाध्यक्ष का चुनाव होता है। अब ध्यान रखना एक बात कि जब लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होता है तो इसकी डेट हमेशा भारत के राष्ट्रपति फिक्स करते हैं। कौन करता है? राष्ट्रपति फिक्स करते हैं। लेकिन जब लोकसभा के अंदर डेप्यूटी स्पीकर का चुनाव होता है तो यहाँ पर लोकसभा अध्यक्ष इस तारीख को फिक्स करते हैं। ये तो बात यहाँ पर हो गई। अब इसका क्वेश्चन ये आता है कि अगर ये चुनाव हो रहा है तो क्या इसके अंदर कोई बाहरी व्यक्ति जाकर मतदान कर सकता है? जवाब है बिल्कुल नहीं। ये भी सदस्य कहाँ से होता है? ये भी सदस्य लोकसभा का ही सदस्य, यानी कि member of parliament from Lok Sabha. उन्हीं में से एक सदस्य को लोकसभा अपना डेप्यूटी स्पीकर चुन लेती है। अब देखो, जब शुरुआत होती है लोकसभा की, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ इतिहास की, तो पहले परंपरा तो ये थी कि ये रूलिंग पार्टी से होता था, लेकिन विपक्ष का अपना रोल होता है, जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनका अपना रोल होता है। उसको रिकॉग्नाइज करते हुए कन्वेंशन चला, एक प्रथा चली कि होना क्या चाहिए। यहाँ पर हम करते हैं क्या कि लोकसभा उपाध्यक्ष भी किससे होगा, ये भी आप किससे लेकर गए, ये ओपोजिशन से लेकर गए। तो ये सीट जो है वो ओपोजिशन के लिए रिजर्व कर दी। ऐसा कोई कानून नहीं है, पर कन्वेंशन के तौर पर, प्रथा के तौर पर ऐसा चलता आ रहा है। अब जो पिछली लोकसभा थी उसके अंदर तो ये A I A M D M के, A I A D M K party के एम थम्बीदुरई को गई थी सीट। अब की बार ये सीट खाली है, तो इसको लेकर के चर्चा है कि भाई आप इस पर चुनाव क्यों नहीं करवाते हैं, ठीक है। तो ये रहा। अब जब हमने इतनी बात कर ही ली, थोड़ा सा इसका आगे चलते हैं, आगे चलते हैं तो आगे क्या देखेंगे भाई, हम लोग बात करते हैं, अगर मान लीजिए इनका काम देखें तो सबसे पहले अथॉरिटी किसके पास, सबसे पहले अथॉरिटी लोकसभा स्पीकर के पास। अब लोकसभा स्पीकर नहीं है तो उनकी अनुपस्थिति में डेप्यूटी स्पीकर उनका काम संभाल लेंगे। लेकिन कहीं भी मैंने ये नहीं कहा कि डेप्यूटी स्पीकर किसी भी प्रकार से स्पीकर के सबॉर्डिनेट है, उनके अधीनस्थ नहीं है। याद रखिएगा इस बात को, ये बात बिल्कुल सोच लीजिएगा, अधीनस्थ नहीं है भैया। ये कैसे है, ये सब के सब अपने अपने इंडिपेंडेंट ऑफिस हैं, इनकी अपनी एक संवैधानिक पहचान है, याद रखना, ठीक है।
अब अगर मान लीजिए किसी बच्चे का क्वेश्चन है कि सर मान लो लोकसभा स्पीकर नहीं है, डेप्यूटी स्पीकर नहीं है, तो उस केस में इस कार्यभार को कौन संभालेगा? तो वहां पर लोकसभा के स्पीकर एक पैनल तैयार करेंगे, यानी कि एक लिस्ट तैयार करेंगे और उस लिस्ट के अंदर दस नाम लोकसभा के सदस्यों के वो लिख सकते हैं। अब इनका क्या काम है, स्पीकर ना आए, डेप्यूटी स्पीकर ना आए, तो उन दस में से कोई ना कोई जाकर के क्या करेगा, पद को संभालेगा, कार्यभार को संभालेगा, मतलब वहां पर लोकसभा की कार्रवाई को संचालित करवाएगा। ये आते हैं हमारे लोकसभा के अंदर प्रिजाइडिंग ऑफिसर। अब याद रखना कि ये जो पैनल आता है इसको आप क्या बोलते हैं, लोकसभा के चेयरपर्सन, पैनल ऑफ चेयरपर्सन, ठीक है भाई। चलिए अब एक नाम आपने और सुना होगा जिसको आप कहते हैं speaker pro tem, pro tem speaker. इसकी कहानी क्या है? देखिए होता क्या है कि जब भी लोकसभा का चुनाव होता है तो नए सदस्य चुन करके आते हैं। अब अगर उनको अपना काम लोकसभा के अंदर शुरू करना है तो सबसे पहले उनको शपथ दिलवानी पड़ेगी। अब शपथ कौन दिलवाएगा? शपथ दिलवाने की जिम्मेदारी भारत के राष्ट्रपति की है। लेकिन भारत के राष्ट्रपति बोले सबको एक एक करके शपथ दिलवाऊंगा, नहीं। तो एक तरीका यहाँ निकाला गया। तरीका क्या है कि जैसे ही चुनाव कंडक्ट होता है, चुनाव कंडक्ट होने के बाद जो सदस्य नए चुन करके आते हैं उनकी लिस्ट भारत का चुनाव आयोग राष्ट्रपति के पास भेज देता है, क्योंकि अंत में गठन तो राष्ट्रपति को ही करना है सदन का। तो जैसे ही लिस्ट राष्ट्रपति के पास पहुंचती है, राष्ट्रपति देखते हैं कि इनमें से सबसे बुजुर्ग सा सदस्य कौन सा है, मतलब इसको ज्यादा तजुर्बा है, तो उसको अपने पास बुलाते हैं। बुला कर कहते हैं देखो हम आपको शपथ दिलवा रहे हैं, हम आपको अपॉइंट कर रहे हैं, आप एक काम कीजिए, हमारे बिहाफ पर लोकसभा के अंदर जितने भी सदस्य हैं सबको एक एक करके शपथ दिला दीजिए। तो ओथ कौन दिलवाता है? ये प्रोटेम स्पीकर दिलवाते हैं। और जब वो शपथ पूरी हो जाए तो आपको नया काम करना है, लोकसभा स्पीकर का चुनाव। और जैसे ही लोकसभा स्पीकर का चुनाव हो जाए आपको उस पद को छोड़ देना, क्योंकि वो पद आपका नहीं है, वो लोकसभा स्पीकर के लिए रिजर्व है। तो डेप्यूटी अगर अगर हम स्पीकर प्रोटेम को देखें तो प्रोटेम स्पीकर क्या है, एक टेम्पररी पद है, यानी कि टेम्पररी तौर पर इसको बनाया जाता है कुछ समय के लिए, तो इसीलिए कहा जाता है आप इसको सामायिक, हिंदी में कहते हैं सामायिक अध्यक्ष, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट आप बात करते हैं हम राज्यसभा की। तो लोकसभा के अंदर पीठासीन अधिकारी हो गए, अब बात करते हैं राज्यसभा के अंदर पीठासीन अधिकारी। देखिए राज्यसभा के अंदर जो पीठासीन अधिकारी होते हैं उसके अंदर सबसे पहले आते हैं राज्यसभा के सभापति, ठीक है। कौन आते हैं? राज्यसभा के सभापति, चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। अब ये कौन होते हैं? याद रखना इसके संदर्भ में भारत का संविधान क्या कहता है। यहाँ पर कहा गया है कि जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वह राज्यसभा का ऑटोमेटिक यानी कि एक्स ऑफिशियो यानी कि पदेन सभापति होगा, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होगा, यानी कि ये पद भारत के उपराष्ट्रपति के लिए रिजर्व है। किसके लिए रिजर्व है? भारत के उपराष्ट्रपति के लिए रिजर्व है, ठीक है। अब इसके साथ साथ क्या कहा गया, जैसे भी हो सके जितना जल्दी हो सके एक बार इनको होने के बाद डेप्यूटी चेयरमैन भी आप बना देंगे। तो चेयरमैन कहाँ से? ये तो भारत के उपराष्ट्रपति हैं।
याद रखना, उपराष्ट्रपति राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य नहीं होता है। लेकिन राज्यसभा का जो उपसभापति, जिसको आप डेप्यूटी चेयरमैन कहते हैं, याद रखना, ये डेप्यूटी चेयरमैन राज्यसभा का ही सदस्य होता है और राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा चुना जाता है, यानी कि जो सदस्य वहां पर हैं अपने में से किसी एक व्यक्ति को डेप्यूटी चेयरमैन के तौर पर, उपसभापति के तौर पर चुन लेते हैं। ये बात आप इसमें ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब याद रखिएगा, यहाँ पर अगर मान लीजिए लोग राज्यसभा के अंदर सभापति हैं तो वो कार्यभार संभालेंगे, वो नहीं है तो उपसभापति संभाल लेंगे। अगर वो भी नहीं है तो फिर यहाँ पर फिर से एक पैनल तैयार किया जाएगा, यानी कि दस नामों की सूची, दस नामों की तालिका राज्यसभा के सभापति, भारत के उपराष्ट्रपति तय करेंगे। इनमें से अगर मान लीजिए मैं ना हूँ या उपसभापति ना आए तो फिर कौन आकर के राज्यसभा का कार्यभार संभालेगा, यानी कौन उस काम को कंडक्ट करवाएगा। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें आपको जरा ध्यान रखनी है। तो ये रहे हमारे लोकसभा और राज्यसभा के अंदर हमारे पीठासीन अधिकारी, यानी कि जो इस कार्यभार को संभालते हैं। बात समझ में आती है? तो इसके संदर्भ में आर्टिकल आप जरूर याद रखिएगा। अब देखो यहाँ पर चर्चा किसकी होती है, यहाँ पर चर्चा हो रही थी लोकसभा के अंदर उपाध्यक्ष की। अब इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है। क्या इंपॉर्टेंस है? सबसे पहले तो इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है। इसके साथ साथ आपने एक छोटा सा चीज सुनी होगी कि अगर मान लीजिए लोकसभा के अंदर अध्यक्ष को इस्तीफा देना है तो लोकसभा अध्यक्ष किसको इस्तीफा देते हैं? ये इस्तीफा डेप्यूटी स्पीकर के नाम से जाता है, यानी कि लेटर में उनका संबोधन होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। अब इसमें देखो क्या इसका सॉल्यूशन निकल सकता है। सॉल्यूशन हो सकता है कि सरकार चाहती हो कि हम ये पद अपने पास रखें, लेकिन वो कन्वेंशनल तौर पर रख नहीं सकते, तो इसलिए करवाया नहीं इस काम को। अब क्या सॉल्यूशन निकल सकता है? सॉल्यूशन हो सकता है कोई भी जो पार्टी है जो अपने साथ है उनमें से किसी को उठा करके बना दिया जाए, यही एक सॉल्यूशन निकल सकता है। खैर वो सब एक अलग बात है, हम उस पर नहीं जाएंगे, लेकिन हमारा जो टॉपिक था वो यही था। तो इसके बाद चलते हैं दूसरे टॉपिक पर लोग दोस्तों, पब्लिक सर्विसेज यानी कि देश के अंदर लोक सेवाएं। अगर लोक सेवाओं की चर्चा हम भारत के संविधान में देखें तो इसकी चर्चा भाग चौदह में आर्टिकल 308 से लेकर के 313 के बीच में की गई है। भारत के अंदर ये लोक सेवाएं तीन कैटेगरी में डिवाइड की गई हैं। ऑल इंडिया सर्विसेज, अखिल भारतीय सेवाएं, सेंट्रल सर्विसेज यानी कि केंद्रीय सेवाएं, और तीसरे नंबर पर आता है हमारा स्टेट सर्विसेज यानी कि राज्य की सेवाएं। अखिल भारतीय सेवाएं इंडियन हमारा ऑल इंडिया सर्विसेज में सबसे पहले आता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, उसके बाद इंडियन पुलिस सर्विस, तीसरे नंबर पर इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जिसको आप भारतीय वन सेवा कहते हैं। तो ये तीन प्रमुख सेवाएं हैं जिनको आप ऑल इंडिया सर्विसेज के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पर जब आप ऑल इंडिया सर्विसेज में आईएएस और आईपीएस की बात करते हैं तो ये सेवाएं भारत में पहले से थी। आईएफओएस जिसको आप भारतीय वन सेवा के नाम से जानते हैं, इसकी शुरुआत 1966 में की गई थी।
आईएएस को पहले आईसीएस के नाम से जानते थे, आईपीएस को पहले आईपी के नाम से जानते थे, बाद में 1947 में इनका जो नॉमेनक्लेचर है, ये जो नाम है, इसमें तब्दीली की गई थी। अब अगर हम ऑल इंडिया सर्विसेज एक्ट 1951 को पढ़ें तो ये कहता है कि इन सभी ऑल इंडिया सर्विस के संदर्भ में केंद्र की सरकार कानून बना सकती है, लेकिन राज्यों से परामर्श करने के बाद। क्योंकि इनफैक्ट अगर हम इनका काम देखें, इनके रिक्रूटमेंट को देखें तो रिक्रूटमेंट कौन करता है? केंद्र करता है, ट्रेनिंग केंद्र के द्वारा। लेकिन जब काम करने की बारी आती है तो इनको राज्यों में आकर के काम करना पड़ता है। कैडर सिस्टम होता है, हर राज्य के अपने कैडर होते हैं। इसके बाद अगर हम इनके काम को देखें तो काम में कई बार ये डेपुटेशन में केंद्र के पास भी आते हैं, यानी कि केंद्र के अंदर भी ये काम किया करते हैं। अब जब इनके सैलरी की बात आती है तो सैलरी राज्य से ड्रॉ की जाती है, लेकिन जब डिसिप्लिनरी एक्शन की बात आएगी, यानी कि अनुशासनात्मक कार्रवाई की जानी है, तो इमीडिएट डिसिप्लिनरी एक्शन तो राज्य के द्वारा होता है, जैसे कि ट्रांसफर इत्यादि। लेकिन अगर अल्टीमेट डिसिप्लिनरी एक्शन की बात करें तो वो केंद्र की सरकार के द्वारा किया जाता है, जिसकी डिसमिसल। अब यहाँ पर अगर हम ऑल इंडिया सर्विस के अंदर सबसे बड़ा योगदान देखते हैं तो वो आता है सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसकी वजह से इन्हें ऑल इंडिया सर्विस का जनक और साथ में उनमें महानायक के नाम से भी जाना जाता है। दूसरी सेवा आती है सेंट्रल सर्विसेज, जिनको आप केंद्रीय सेवाओं के नाम से जानते हैं। केंद्रीय सेवाओं के संदर्भ में नियम बनाना इत्यादि का जो एक्सक्लूसिव जो राइट है वो हमारी केंद्र की सरकार के पास है। अब इस इन सेवाओं को हम लोग चार कैटेगरी में बांटते हैं। कैटेगरी के अंदर ए, बी, सी और डी चार कैटेगरी में आ जाता है। अब अगर एक कैटेगरी की बात करें तो एक कैटेगरी के अंदर ही बहुत सारी सेवाएं, जैसे ग्रुप ए की बात करेंगे तो वहाँ अपने आप में साठ सेवाएं आ जाती हैं, जैसे कि सेंट्रल इंजीनियरिंग सर्विस है, साथ में सेंट्रल लीगल सर्विस है, हेल्थ सर्विस है, या फिर सेंट्रल इंफॉर्मेशन सर्विस है, तो ये सब केंद्रीय सेवाओं में आ जाती है। अब इन सब केंद्रीय सेवाओं में सबसे बड़ी सेवा की बात करें तो वो आता है इंडियन फॉरेन सर्विस, भारतीय विदेश सेवा, जो कि UPSC के द्वारा पेपर कंडक्ट होता है, इंडियन सिविल सर्विसेज वाला, उसी के अंदर एक रैंक होती है Indian forest service. Indian forest service केंद्र की सबसे बड़ी सेवा है। अगर बात करें इसका वेतन इत्यादि तो ये तो आईपीएस से भी ज़्यादा होता है। दूसरे प्रकार की जो सेवा आती है उनको आप कहते हैं राज्य की सेवा, यानी कि स्टेट सर्विसेज। स्टेट सर्विसेज को आप अगर देखेंगे तो ये राज्य के अधिकार क्षेत्र में आती है, यानी कि इनके संबंध में कानून, नियम इत्यादि बनाने का जो काम है वो राज्य का एक अपना क्षेत्र है, केंद्र वहां पर हस्तक्षेप नहीं करता है। अब जितने राज्य हैं वहां पर सभी सभी के अंदर ये सेवाएं हैं, तो हर राज्य अपने नाम से इसको चलाता है। जैसे कि राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की बात होती है, Uttar Pradesh का तो Uttar Pradesh का अपने नाम से चलता है। अब यहाँ पर जो सेवा है, यहाँ की सेवाओं को भी क्लासीफाई किया गया है, यानी कि बांटा गया है, group A, group B, group C, group D, चार कैटेगरी में बांटा गया है। उसमें भी गैजेट एंड नॉन गैजेटेड, यानी कि राजपत्रित और अराजपत्रित दो प्रकार की क्लास आ जाती है। अब याद रखना, अगर राज्य के अंदर स्टेट सर्विस है और केंद्र की सेवा ऑल इंडिया सर्विस भी है, तो याद रखना कि अगर कंपैरिजन आप करेंगे तो राज्य के अंदर जो पोस्ट है उनमें लोअर लेवल पर जो होता है वो आपका स्टेट सर्विस के अधिकारी दिखाई देते हैं, यानी कि जो टॉप पोस्ट है वो आईपीएस, आईएएस यानी कि ऑल इंडिया सर्विस के लिए रिजर्व रहती हैं। अब अगर हम बात करें तो राज्य के अंदर अपनी सेवाएं होती हैं, जैसे कि सिविल सर्विस है, पुलिस सर्विस है, फॉरेस्ट सर्विस है या फिर एग्रीकल्चर सर्विस है। अब यहाँ पर थोड़ा सा आगे चलते हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज एक्ट 1951, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि जो टॉप पोस्ट होती है, तो टॉप पोस्ट के बारे में कहा गया कि इसमें एक तिहाई से अधिक की पोस्ट राज्य की सेवाओं से नहीं भरी जा सकती है, वरना है तो उसके लिए प्रमोशन करना पड़ेगा एक तिहाई के लिए भी, और वो प्रमोशन भी अगर किया जाता है कमेटी के द्वारा किया जाता है, जिसकी अध्यक्षता या तो UPSC चेयरमैन करेंगे या फिर UPSC का कोई मेंबर करेगा, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आते हैं भारत के संविधान के अंदर क्या प्रावधान है इन सेवाओं को लेकर के, तो ये पार्ट 14 में आर्टिकल 308 से लेकर 314 तक आता है। अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले आर्टिकल हमारा 309 से। 309 की बात करें तो देखिए, जब भी बात करें हम लोग सेवा की शर्तें इत्यादि की, तो सेवा की शर्तों के संदर्भ में कौन कानून बनाएगा, तो देखिए हम अगर बात करें देश की संसद और राज्य के अंदर विधानमंडल, इन सेवाओं के संदर्भ में अपनी शक्ति रखते हैं कानून बनाने की, इनकी सेवा शर्तों को मॉडिफाई करने की, उनको निर्धारित करने की। इसके साथ साथ केंद्र के अंदर पार्लियामेंट और राज्य के अंदर विधानमंडल कुछ सेवाओं के फंडामेंटल राइट्स को भी लिमिट कर सकते हैं, जैसे कि कोई सूचना का अधिकार यानी कि freedom of speech and expression. अब इसका मतलब ये तो नहीं कुछ भी जाकर या बाहर लोग बोल देंगे, तो कुछ इन्फॉर्मेशन सीक्रेट भी होती है तो उसको जाकर के बाहर नहीं बोला सकता। कहने का मतलब क्या है, उनके अधिकारों को सीमित भी किया जा सकता है, अधिकार, अधिकार है। उसके बाद कार्यकाल क्या रहेगा, देखिए कार्यकाल क्या रहेगा, कार्यकाल अगर केंद्र की बात करें तो during the pleasure of president, और राज्य की बात करें तो during the pleasure of governor रहता है। अब इसके बाद सेफ गार्ड्स क्या हैं, आर्टिकल 311 कहता है कि तो सेफ गार्ड्स भी कुछ सिविल सर्वेंट्स को दिए गए हैं। वैसे तो बहुत बड़ी लिस्ट हो जाएगी, लेकिन इसको इन शॉर्ट में कहें तो किसी भी सिविल सर्वेंट को बिना किसी कारण के आर्बिट्रेरी डिसमिसल नहीं होगा। दूसरा, लोअर अथॉरिटी के द्वारा उसको नहीं हटाया जा सकता है। इसके बाद आर्टिकल 312 आता है ऑल इंडिया सर्विस के संदर्भ में, यानी कि अखिल भारतीय सेवाओं को स्थापित करने के संदर्भ में। अब ये कैसे हो सकता है, सबसे पहले राज्यसभा के अंदर दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित होगा, उसके बाद जो है देश के अंदर ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट किया जा सकता है। ये पूरा पूरा प्रावधान ऑल इंडिया सर्विस का आर्टिकल 312 में है। यहीं पर अगर हम बात करें तो इसमें प्रावधान ये है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के अंदर जो भी पोस्ट होगी वो कोई भी पोस्ट डिस्ट्रिक्ट जज से नीचे की नहीं होगी। ठीक है भाई। इसके बाद आर्टिकल 312 ए छोटा सा आर्टिकल है, ये कहता है कि देखो जो क्राउन के समय पर यानी कि आज़ादी से पहले कुछ सिविल सर्वेंट भर्ती किए गए थे तो उनकी सर्विस कंडीशंस को कंडीशंस को पार्लियामेंट जो है रेगुलेट कर सकती है। ये सब बातें यहाँ पर हैं। ठीक है, तो चलिए इसके साथ ही आज के अपने इस टॉपिक को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है, if you want to ask any question you can ask me at my social media handles. तो इसके साथ ही मैं आप लोगों से विदा लूँगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए भाई, और चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। Thank you so much, bye, धन्यवाद।